हेलो फ्रेंड्स, Sociology के super MCQ series number 6 में आपका स्वागत है, जिसमें हम ऐसे एमसीक्यूज़ को पढ़ेंगे जो कि NET JRF, PGT, DSSSB, GDC, assistant professor एवं अन्य समाजशास्त्र संबंधी प्रतियोगी प्रतियो-, परीक्षाओं के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। ठीक है, तो शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है कि किसने कहा है कि जुल्म सहने वाला जुल्म करने वाले से ज़्यादा गुनाहगार होता है? किसका कथन है? तो ये है अंबेडकर का कथन। ठीक है, उन्होंने दलितों के विषय में कहा था कि वो जुल्म को न सहें। ओके, तो इसके संबंध में उन्होंने ये बात बताई थी। फिर देखिए दूसरा प्रश्न है कि अछूतों के लिए सार्वजनिक स्थानों के प्रयोग का अधिकार पाने के लिए उन्होंने कौन सा सत्याग्रह किया था? तो देखिए सार्वजनिक स्थान में मंदिर, मस्जिद और कुएँ, तालाब वगैरह जो थे, इनका पानी पीना अछूतों की मनाही थी। ठीक है, वो नहीं ऐसा कर सकते थे। तो इस अधिकार को पाने के लिए उन्होंने क्या किया, महत, महद तालाब सत्याग्रह। ठीक है, और बड़ी संख्या में वे दलितों को ले जाकर ज़बरदस्ती वहाँ के तालाब का पानी उन्होंने पिया हुआ है, और जिससे क्या हुआ, वो जो उन पे प्रतिबंध लगाया था कि ये पानी जो है अछूत लोग नहीं पी सकते, ये पानी केवल सवर्णों के लिए है। ठीक है, तो ये जो प्रथा थी ये टूट गई। ठीक है, तो यही सत्याग्रह था, महद तालाब सत्याग्रह। अंबेडकर जी ने किस शहर में 5 लाख व्यक्तियों के साथ स्वयं भी बौद्ध धर्म ग्रहण किया था? तो कौन सा शहर था वो? नागपुर। ठीक है, देखिए आधुनिक भारत का मनु किसे कहा जाता है? तो ये भीमराव अंबेडकर। देखिए अंबेडकर जी के बारे में मैंने डिटेल में एक वीडियो बनाया हुआ है, तो आपको अगर पूरा डिटेल में पढ़ना है तो वो वीडियो देख लीजिए। अंबेडकर को निम्न में से किस उपाधि से विभूषित किया गया है? तो कौन सा है? बोधिसत्व है कि मार्टिन लूथर है कि भारत का लिंकन है कि भीम उपाधि है, क्या, क्या उपाधि है? ठीक है, तो इसमें से है ए और ए, बी और सी। ठीक है, बोधिसत्व है, मार्टिन लूथर है, भारत का लिंकन है। मैंने इनके संबंधित जो वीडियो बनाया है उसमें पूरा डिटेल में बताया हुआ है कि इनको ये सब चीज़ें क्यों, अ, उपाधियाँ जो है क्यों मिली हुई हैं। मार्टिन लूथर उन्होंने इसलिए कहा गया है क्योंकि, अ, जैसे मार्टिन लूथर थे, उन्होंने एक नया धर्म ही बना दिया था, प्रोटेस्टेंट धर्म। ठीक है, उसी, उसी तरह इन्होंने दलितों से संबंधित अलग से पूरा टेस्टामेंट बनाया हुआ था कि किस तरह से वो इस प्रॉब्लम से मुक्त हो सकते हैं। भारत का लिंकन कहा जाता है क्योंकि उन्होंने भारत को आज़ाद कराया, दलित समाज को आज़ाद कराया, इसलिए उनको भारत का लिंकन कहा जाता है। बोधिसत्व का मतलब है कि वो वास्तविक ज्ञान से परिचित थे। ठीक है, भेदभाव से रहित ज्ञान से वो परिचित थे, इसलिए उनको बोधिसत्व की उपाधि दी गई। तो ये सारी उपाधियाँ किसकी है? भीमराव अंबेडकर की। फिर देखिए क्वेश्चन नंबर 6 है कि भारतीय राजनीति में सक्रिय कार्य-, कार्यकर्ता के रूप में, अ, अंबेडकर कब प्रवेश लिए? तो वह है 1920 में। ठीक है, फिर है किसका कथन है कि संविधान को संघात्मक ढांचे में नहीं ढाला गया है? तो अंबेडकर। तो देखिए अंबेडकर ने ऐसा क्यों कहा? क्योंकि संविधान में संविधान को संघात्मक ढांचे में नहीं डाला गया है, क्योंकि जब वो छोटे छोटे इलाकों में छोटे छोटे क्षेत्रों में जब गए तो उन्होंने देखा कि बहुत बड़ी संख्या में असमानता व्याप्त है, दलितों के लिए बहुत ही अमानवीय प्रथाएँ व्याप्त हैं, ठीक है। तो संघात्मक जो नियम है कि सभी लोग समान हैं, सभी को समान अधिकार प्राप्त है, सभी को व्यवसाय करने का अधिकार प्राप्त है, ठीक है, ये गाँव तक नहीं पहुँचा, ये छोटे छोटे क्षेत्रों तक नहीं पहुँचा है, इसीलिए उन्होंने कहा कि संविधान जो है उसको संघात्मक ढांचे में नहीं ढाला गया, यानी पूरी देश की एक यूनिटी के रूप में संविधान को नहीं ढाल पाए हैं हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत में आर्थिक विकास नामक पुस्तक किसने लिखी? तो वह है वीरा एंस्टेन, ठीक है, इन्होंने लिखी हुई थी। फिर ग्रामीण और नगरीय आधारों में अंतर हेतु किसने नौ आधारों का वर्णन किया? तो देसाई है, ए आर देसाई, ठीक है। फिर देखिए लास्ट क्वेश्चन है कि भारत में परिवार नियोजन कार्यक्रम सबसे पहले शुरू हुआ, ये 1952 में शुरू हुआ था और किस देश से लिया गया था? वो है रूस, ठीक है। ये भी आप याद रखिएगा, एग्जाम में ये भी आएगा कि ये रूस से लिया गया है और इसकी शुरुआत 1952 में हुई थी। तो फ्रेंड्स टेन क्वेश्चन यहीं पर फिनिश हो रहा है, तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को और सपोर्ट कीजिए। ओके, तो मिलते हैं फिर अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय।